साउथ अफ्रीका के खिलाफ Pakistan की शानदार जीत के बाद पूरा Points Table बदल चुका है। साथ ही टीम इंडिया को मिल चुकी है बड़ी खुशखबरी और Group 2 में से ये दो टीमें जाने वाली है सेमीफाइनल में। जी हाँ दोस्तों, बताएंगे आखिरकार कौन कौन सी है दो टीमें, तो Group 2 का पूरा Points Table बताएंगे। साथ ही पूरा समीकरण बिगड़ चुका है। दोस्तों आज अफ्रीका और Pakistan के बीच मुकाबला खेला गया, जब Pakistan ने पहले बल्लेबाजी करते हुए इख्तियार अहमद और शादाब खान की ताबड़तोड़ पारी के बदौलत Pakistan ने एक सौ पिचासी रन जड़ दिए। जवाब में जब अफ्रीका खेलने उतरी तो उनकी शुरुआत काफी खराब रही और एक के बाद एक बल्लेबाज पवेलियन में जाते रहे और बारिश आने से पहले अफ्रीका ने चार विकेट खो दिए थे। उसके बाद में Pakistan को इस मुकाबले में बड़ी जीत दे दी। उसके बाद में Points Table पूरी तरह से बदल चुका है। तो आइए जान लेते हैं Group 2 का पूरा Points Table. दोस्तों इस ग्रुप में पहले नंबर पर है टीम इंडिया, जिन्होंने चार में से तीन मुकाबले जीते हैं, छह अंक है। अगला मुकाबला जीत जाती है तो Points Table में टॉप करेगा, साथ ही सेमीफाइनल में भी पहुंच जाएगा और अभी भी सेमीफाइनल में लगभग पहुंच चुका है। दूसरे स्थान पर साउथ अफ्रीका बना हुआ है, चार मुकाबलों के बाद इनके पांच अंक है, लेकिन अगला मुकाबला जीतना ही होगा तभी सेमीफाइनल पहुंच सकते हैं, अन्यथा ये सेमीफाइनल से बाहर हो जाएंगे। वह तीसरे स्थान पर Pakistan आ चुका है, इनका नेट रन रेट अच्छा है, चार में से दो मुकाबले जीते, चार अंक हो चुके हैं। अगला मुकाबला जीत जाते हैं, अफ्रीका हार जाती है तो ये सेमीफाइनल में पहुंच जाएंगे। तो Pakistan की पूरी उम्मीद आ चुकी है। साथ ही चौथे स्थान पर जो है बांग्लादेश बना हुआ है, इन्होंने भी चार में से दो मुकाबले जीते हैं, नेट रन रेट इनका खराब है, इनको सुधारना होगा, लेकिन ये भी सेमीफाइनल में पहुंच सकते हैं। Pakistan और साथ में अफ्रीका दोनों हारे तो। वही पांचवें स्थान पर जो है जिम्बाब्वे बना हुआ है, जिम्बाब्वे के तीन अंक है, ये लगभग वर्ल्ड कप से बाहर हो चुके हैं। वही छठे स्थान पर नीदरलैंड है, ये भी जो है वर्ल्ड कप से बाहर हो चुके हैं। दोस्तों आपके हिसाब से कौन सी दो टीमें पहुंचने वाली कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और ऐसे अपडेट के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें ताकि सारी अपडेट्स आप लोगों को मिलती रहे।